तो कल हमने जो फैसला किया है एक साल पुरा होने पर 26 नमबर को पूरे देस के किसान ये पस्ताव हम सिफ्त किसान मोर्चे में रखेंगे अगर सिफ्त किसान मोर्चे शको पास करता है तो ये आगे मानना जागो तिन्ने खेती कनूना नू रद करवोन अते MSP दे कनून नू लेके पंजाब हर्याना चाल रहे मोर्चे नू मजबूत ते केंदर सरकार ते दबाप पॉन लई किसाना वलों दिल्ली मोर्चा लगौन लई पिछली 26 निवंबर नू पूरे देश दे किसाना नू दिल्ली पॉन्चन दी अपेल कीती गई सी जिस ते सिंगो टिक्री बॉर्डर ते पंजाब हर्याना दे किसाना तो अलावा होर कई सूब्यां दे किसान वी पॉन्चे सी जिस तहत ऐस साल 26 निवंबर नू दिल्ली दियां बॉडरां ते बैठे किसाना नू एक साल पूरा हो जाना है ते बीते दिन बारती किसान मज़़ूर फेडरेशन दे आगुआ अते गुर्णाम सिंग चडूनी दी होई मीटिंग बारे बोल दियां गुर्णाम सिंग चडूनी ने कहा के 26 निवंबर नू किसान अंदोलन नू एक साल पूरा हो जावेगा जिस तहत सरकार ते दबा पॉन ते किसान अंदोलन नू मजबूत करन ले पर दा आन मंतरी नरेंदर मोदी दीन रहाईश ते पका मोर्चल गौन दा प्रस्ताव लिया अ किसानों पर दान मंतरी दे कर दे बाहर पका मोर्चल गौन चाहिद या फिर नहीं साथियो नमशकार साथियो आपको पता है पिछले 10 महिने से सडकों पे बैठे हुए हैं देश के किसान और 700 किसान सहीदियां अभी तक प्राप्त कर चुके हैं लेकिन सरकार किसी तरह से अभी तक किसानों की बात मानने को त्यार नहीं हुई है बहुत से प्रदर्शन बहुत सी तरह के अंदोलन हमने कर लिये हैं और अब कल हमारी संयुक्त किसान मज़दूर फेडरेशन जिसमें कल की मीटिंग में करीब 1219 संक्षन शामिल हुई हैं कुछ जूम पे जुड़े हैं कुछ रॉयल होटल में मौजूद थे रॉयल होटल सोनी पत में मीटिंग की थी तो उसके पहले हरियाना के किसानों ने भी तीस तारीक को करंडाल में मीटिंग की थी उसमें हरियाना के भी कई संक्षन शामिल थे तो कल हमने जो फैसला किया है देश के ठारा उन्नी संक्षन जिसमें मद्या परदेश, राजस्तान, गुजरात, हरियाना, पंजाब, युपी, उत्राखंट, इन सब के संक्षन शामिल थे तो ये फैसला किया है कि एक साल पुरा होने पर 26 नुम्बर को पुरे देश के किसान, परदान मंत्री का जो हाउस है, वहाँ पे चलें और वहाँ पे जाके पका मुर्चा लगाएं लेकिन इसके लिए इसके लिए जो है एक तो देश के जो लोग है उनकी राए लेने जरूरी है, इस वीडियो के मदम से मपकी राए मांग रहे हैं, कि ये फैसला ठीक है कि गलत है, आपने सब ने अपने अपने विचार देने हैं और बड़े ठंडे दिमाग से देने हैं, दूसरा, ये तैय किया गया है कि ये पस्ताव हम सिक्त किसान मोर्चे में रखेंगे, अगर सिक्त किसान मोर्चे इसको पास करता है, तो ये आगे मानना जाएग और हम रिक्वेश्ट भी करेंगे सिक्त किसान मोर्चे से कि इसको पास करें, तो ये हमारा कल का वैसला है, जो यो हम पूरी जनता के सामने रख रहे हैं कि पूरी जनता सभी किसान इस पे अपनी राए दें क्योंकि ये तिन्नों कनून और MSP जो है ये हमारे जीवन का सूल है हमारा रोजगार का सूल है हर साल तीन से चारला क्रोड रुपया MSP के जो जितना हमें मिलना चाहिए उससे कम मि बनाए है इससे पूरे देश की खेती पूरे देश का खेती का कारूबार ये कार्पोरेट के पास जा रहा है हमारे पास भुकमरी के लावे को चारा नहीं बचेगा तो ये प्रोग्राम बनाए है इस पे अपनी राए दें के प्रधान मंतरी का जो निवास है उस पे 26 नुम को जाने का पनाने आपकी क्या रहा है और सुप्त मोर्चे में भी ये पस्ताव रखा जाएगा आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद है